आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि Bactrian Camel और Arabian Camel के बीच में मेंली फरक क्या होता है तो हम देखते हैं Camelus नाम के Genus में हम Camels को प्लेस करते हैं और इसमें मेंली तीन species होती है एक species होती है हमारे Arabian Camel की जिसको हम Dromedary Camel भी कहते हैं और Camelus Dromedarius इसका Scientific Name होता है जबकि बाकी दो species Bactrian Camel की होती है एक Normal Bactrian Camel दूसरा Wild Bactrian Camel और इसकी Species नेम होता है Camelus Bactrianus इन दोनों में फरक मेंली हम यह देखते हैं कि अगर इनकी बाडी को observe करें तो Dromedary Camel के पास एक Single Hump प्रेजेंट होता है जैसा कि हम यह आपर देख रहे हैं जबकि हमारे Arabian Camels के पास दो Hump होंगे अब Hump होता क्या है सबसे पहले अगर यह देखें हम देखेंगे कि Camel में पाया जाने वाला यह Fat का एक Reservoir होता है और Mainly इसका Function क्या है क्यूंकि Camels Generally Hot Climate में रहते हैं Desert में रहते हुए हैं पाय जाते हैं तो इसी लिए इस तरह कि Fat के Reservoir की उन्हें जरुवत होती है क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है कि बहुत लंबे समय तक उनको पानी नहीं मिल रहा है खाना नहीं मिल रहा है यानि सस्टेनेंस उनके पास अवेलेबल नहीं है तो इस समय पर अपने Hump में यह जोनोंने Fat स्टोर कर रखा है इसी को यह metabolize कर देते है और इसी से उन्हें energy और पानी मिलता रहता है लेकिन camel family में दूसरे भी कई members होते है ऐसा नहीं है कि camels की family में solely हमें camels ही मिलेंगे इसमें lama और alpica जैसे दूसरे animals भी मिलते है लेकिन इनमें हमें hump नहीं मिलेगा क्योंकि hot climate में रहने की ही यह modification होती है एक adaptation होती है एक तो जब खाना नहीं मिलता तो यह इसको metabolize करके अपने लिए पानी अप्टेन कर लेते हैं और दूसरी चीज़ कि अगर यह fat इनकी पूरी body में फैला रहेगा इस तरह से hump में यह concentrated नहीं होगा तो पूरी body में इनसलेशन प्रोवाइड करेगा fat की layer से इनसलेशन तो होई जाती है इनकी body heat बाहर escape नहीं कर पाएगी और इन्हें बहुत ज़्यादा गर्मी लगेगी hot climate में रहना इनके लिए मुश्किल हो जाएगा इसी लिए ताकि यह पूरी body में फैला न रहे इनसलेशन न दे इसको यह इस तरह से hump नाम के structure में concentrate करके रख देते हैं तो यहाँ पर correct answer Bacterian और Arabian camel या फिर Camelus Bacterianus और Camelus Dromedarius के बीच में क्या हो जाएगा main फरक? option D कि Arabian camel के पास एक hump होता है जबकि Bacterian camel के पास दो hump हमें मिलेंगे हाला कि हम one hump वाले camel को ही Dromedary camel को ही जाधा तर जानते हैं क्योंकि Camels की 94% population 94% population इन ही की बनी होई होती है और बाकी जो remaining है सिर्फ वो ही Bacterian camels होते हैं तो यहाँ पर बाकी options हमारे कि Bacterian camel की hump fat store करती है जबकि Arabian camel में absent होती है गलत बात हो जाए इसके पास एक होती है जबकि Bacterian के पास दो hump होंगे उसी तरह से लिखा है कि stomach four chambered होगा तो camel को ruminants के अंदर हम नहीं डालते है true ruminants इसको नहीं कह सकते और इसी लिए इस तरह के चार chamber camel के stomach में present नहीं होगे जो हमें ruminants में मिलते है फिर लिखा है कि three digits होगी तो ये भी इन दोनों camels के बीच में distinction नहीं होगी इनके hump के basis पे ही basically हम camels की ये दो different species को distinguish कर सकते हैं तो यहाँ पर option D सही answer मार्क कर देंगे Classics tutorial से लेके नीट IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप या WhatsApp कीचे अपने doubts 8444 चार्स उपर